अब हम लोग पढ़ेंगे हिंदी क्षितिज काव्यखंड में पाठ दो, ललद्यद का तीसरा वाख। वाख मतलब वाणी। तो आइए पढ़ा जा। आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुसुम सेत पर खड़ी थी बीत गया दिन आ, जेब टटोली कौड़ी न पाई, माझी को दूँ क्या उतराई। तो पहले इसका हम शब्दार्थ देखेंगे, फिर इसका भावार्थ करेंगे। तो राह माने होता है रास्ता, सुसुम माने होता है, सुसुम सेत मतलब होता है सुषुम्ना नामक नाड़ी। सुषुम्ना नाड़ी होता है मतलब ये हठ योग में शरीर की तीन प्रधान नाड़ियों में से एक नाड़ी होती है, इसी को हम सुषुम्ना नाड़ी कहते हैं। उसके बाद आपका टटोली मतलब होता है खोजा, कौड़ी न पाई मतलब कुछ भी न मिला, माझी मतलब नाविक, यहाँ प्रभु के लिए है, उतराई मतलब पार उतारने का किराया। तो आई सीधी राह से गई न सीधी राह, मतलब कवित्री कहती हैं कि प्रभु की प्राप्ति के लिए, प्रभु की मतलब ईश्वर की प्राप्ति के लिए वह संसार में सीधे रास्ते से आई थी, किंतु यहाँ आकर मोह माया आदि सांसारिक उलझनों में फंसकर अपना रास्ता भूल गई। सुसुम सेत पर खड़ी थी बीत गया दिन आ। वह जीवन भर सुषुम्ना ना, नाड़ी के सहारे कुंडली जागरण में लगी रही और इसी में जीवन इसी में जीवन बीत गया। जेब टटोली कौड़ी ने पाई। जीवन के अंतिम समय में जब उसने जेब में खोजा तो कौड़ी न पाई, तो कुछ भी हासिल न हुआ। माझी को दू क्या उतराई। अब उसे चिंता सता रही है, कवित्री को अब चिंता सता रही है कि भवसागर से पार, भवसागर मतलब सांसारिक मोहमाया से पार उतारने वाले प्रभु रूपी माझी को उतरवाई के रूप में क्या देगी, अर्थात वह जीवन में कुछ न हासिल कर सकी। धन्यवाद।